Hi students, welcome to GATE ACADEMY 2.0। कैसे हैं आप लोग? इस लेक्चर में हम लोग Harmonics की बात करने जा रहे हैं। Harmonics बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है और अभी अगर आप देखें तो इंटरव्यू का सीज़न है ना, जैसे डिफरेंट मतलब आईआईएससी में आपका कॉल आएगा, आईआईटीज़ में कॉल आएगा, है ना, कुछ का एनआईटीज़ में भी कॉल आएगा। तो मतलब बेसिकली ऐसा है कि उन सब के लिए भी ये सब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होता है। Harmonics जैसे star connected सिस्टम है, इसमें थर्ड Harmonics लाइन पे रहेगा नहीं रहेगा, वोल्टेज का, करंट का रहेगा नहीं रहेगा। अगर करंट का थर्ड Harmonics लाइन में रहे तो उसके लिए क्या कंडीशन है, है ना, in star connected system. Delta connected system से भी रिलेटेड क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है, है ना। तो इसी वजह से एक लेक्चर हम आपके लिए बना रहे हैं all about harmonics in different types of connections, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे harmonics in star connected system. देखो Harmonics क्या है इसके बारे में हम एक वीडियो लेक्चर बना चुके हैं ना, आप उसको देख लीजिएगा। Harmonics in star connected system, harmonics in star connected systems. देखो क्या है, सपोज करो कि हमारे पास ये star connected सिस्टम, ये मान लीजिए कि ए फेज है, ये मान लीजिए बी फेज है और ये मान लीजिए सी फेज और ये न्यूट्रल है, ठीक है। तो ए फेज पे जो वोल्टेज जनरेट हुआ है ना, वो कुछ फंडामेंटल होगा और कुछ Harmonics होगा, है कि नहीं। देखो Harmonics हम नहीं चाहते हैं कि Harmonics डेवलप हो, है ना, क्योंकि Harmonics हमेशा अगर देखें तो निगेटिव इंपैक्ट ही डालता है, है ना। जैसे हार्मोनिक वोल्टेज कहीं पे इंड्यूस हो गया, फंडामेंटल भी इंड्यूस हुआ, Harmonics भी। जैसे एक, एक सेकंड देख लो, कहीं पे सपोज करो voltage E one sine omega T हुआ, ये फंडामेंटल है, प्लस सपोज करिए E three sine three omega T voltage induce हुआ, ठीक है। तो ये तो फंडामेंटल है जो हमारा मेन काम का है, ठीक है, और ये है due to harmonics voltage generate होना, ठीक है। अब इसके वजह से जो है ऑब्वियस सी बात है, कुछ वोल्टेज जनरेट हुआ होगा तो कुछ करंट भी फ्लो होगा, और कुछ करंट फ्लो होगा तो उसके वजह से कुछ लॉस भी होगा, है ना। तो एक, एक छोटा सा हम आपको इसका निगेटिव इंपैक्ट बताएँ, अदरवाइज इसका Harmonics का बहुत सारा निगेटिव इंपैक्ट होता है, वो मशीन वशीन में भी आप देखेंगे, ठीक है। तो एक चीज तो आप हमेशा ध्यान में रखेंगे कि आप नहीं चाहेंगे कि Harmonics प्रेजेंट रहे, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो, अब आप यहाँ पे देखिए, अब आप यहाँ पे देखिए कि जैसे सपोज करो जो वोल्टेज जो जनरेट हुआ ए फेज में, वो कुछ फंडा मतलब फंडामेंटल तो वोल्टेज जनरेट होगा ही, इसके साथ साथ Harmonics भी जनरेट हुआ है, है ना। तो आप ये मान लीजिए V one sine omega T fundamental plus V three sine three omega T, ये थर्ड Harmonics। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में अगर थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो थर्ड Harmonics, फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो फिफ्थ Harmonics, टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेकेंड Harmonics, ठीक है। Similarly V five sine five omega T, plus V seven sine seven omega t, है ना। सपोज करो इतना हार्मोनिक्स ये जनरेट हुआ फंडामेंटल के साथ, करेक्ट है ये। सिमिलरली अगर बी फेज पे अगर आप वोल्टेज देखेंगे तो बैलेंस्ड केस में क्या होता है, बैलेंस्ड केस में ये होता है ना कि वोल्टेज का जो पीक मैग्नीट्यूड है या फिर आरएमएस मैग्नीट्यूड है वो तीनों फेज का सेम होगा और तीनों फेज में एक दूसरे से 120 120 का फेज डिफरेंस रहेगा, है ना। बैलेंस में ये होता है, है ना। तो अगर आप ये देखें तो इसको बी फेज में देखें तो V one sine omega t minus one twenty, इससे 120 डिग्री का गैप है ना, plus V three sine three omega t minus one twenty degree, समझ रहे हैं मेरी बात, plus V five sine five omega t minus one twenty degree. हमको नहीं लग रहा है कि इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम है। V seven sine seven omega t minus one twenty, ठीक है, ऐसा होगा। इसमें नाइन्थ और ये सब भी हो सकता है। एक्चुअली नाइन्थ हार्मोनिक सब नहीं होता डेवलप, वही चीज हम आपको बाद में बताएंगे लाइन टू लाइन वोल्टेज में, ठीक है। अभी देखते रहना, आपको सब समझ में आ जाएगा, करेक्ट है ये चीज। तो अब बी फेज पे जो वोल्टेज होगा वो क्या हो जाएगा, बी फेज पे इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं हम लोग, तो ये रहेगा V one sine omega t minus one twenty degree plus V three sine three omega t, समझ रहे हो ना मेरी बात, V three sine three omega t minus three sixty degree, ठीक है। तो sine theta minus three sixty degree करेंगे आप या sine theta plus sixty three sixty degree करेंगे तो साइन थीटा ही आएगा, है ना। तो इसलिए V three sine three omega t हो गया, प्लस वी फाइव, देखो आप यहाँ पे साइन फाइव ओमेगा टी और ये कितना हो जाएगा माइनस सिक्स हंड्रेड। तो माइनस सिक्स हंड्रेड को क्या लिख सकते हैं, minus two forty degree minus three sixty degree, तो आप यहाँ पे direct minus two forty degree भी लिख सकते हैं, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात। यहाँ पे direct minus two forty degree भी लिख, अब थोड़ा कॉपी वॉपी पे देखना कि हम <coughs> इसको हम माइनस टू फोर्टी डिग्री कैसे लिख लिए, खुद से भी करने की कोशिश करना आप, है ना। अब V seven, V seven sine seven omega t और ये प्लस टू फोर्टी डिग्री हो जाएगा, करेक्ट है ये चीज, ऐसी नाइन्थ हार्मोनिक्स और ये सब चीज है कि नहीं। आप ये बोलेंगे, आपके सवाल, आपके मन में ये सवाल आएगा कि सर ठीक है इतनी ही तो बात समझ में आ गई, लेकिन आप यहाँ पे इवन हार्मोनिक्स नहीं आप लिखे हैं। जैसे आपको ये भी लिखना चाहिए ना V two sine two omega t, लेकिन आप तो यहाँ पे बस ऑड हार्मोनिक्स लिखे हैं। तो हम आपको बता दें कि अगर फुल पिच्ड कॉयल है, है ना, तो उसमें इवन हार्मोनिक्स जनरेट भी नहीं होता। आपको, आपको जैसे एक थोड़ा सा ये मशीन का चीज है, इसको आप देखिएगा, ये मशीन का चीज है कि इवन हार्मोनिक्स जनरेट भी नहीं होता है ना। सपोज करो एक जो, जो कंड-, एक कॉयल है या एक कंडक्टर है, सपोज करो नॉर्थ पोल के अंदर है तो दूसरा साउथ पोल के अंदर है, जानते होंगे मशीन में, है ना, फ्लक्स पो, पर पोल सब ये सब चीज आप पढ़ते हैं। तो एक कॉयल नॉर्थ पोल के अंदर में, दूसरा कॉयल साउथ पोल के अंदर में, ठीक है। इवन हार्मोनिक्स क्यों नहीं होता वो चीज अभी हम आपको बता रहे हैं कि यहाँ पे जैसे वी, अ, जैसे V two sine two omega t सब हम लोग क्यों नहीं लिखे हैं वो चीज अभी हम आपको बता रहे हैं, है ना।
तो आप ये मान लो ये प्लस माइनस, ये मान लो प्लस माइनस, यहाँ पे जो वोल्टेज जनरेट हुआ कंडक्टर में, सपोज करो ये V two sine two omega T हुआ, तो आपको पता है नॉर्थ पोल से साउथ पोल 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल शिफ्टेड होता है, 180 डिग्री इलेक्ट्रिकल शिफ्टेड होता है, आपको पता है ये चीज है ना। तो यहाँ पे जो वोल्टेज होगा induce V M sine two omega T plus 180 degree या फिर माइनस 180 डिग्री, समझ रहे हैं मेरी बात। और ये इलेक्ट्रिकल है तो यहाँ पे V, V two sine two omega T minus one eighty degree होगा। इतनी बात आप समझ गए होंगे, ये मशीन का है ये कॉन्सेप्ट है ना। तो ये कितना रहेगा, V two sine two omega T, समझ रहे मेरी बात, V two sine two omega T हो गया। तो अब अगर आप आउटपुट पे अगर आप वोल्टेज कलेक्ट करना चाहें ई, तो अगर आप केवीएल लगाएँगे तो V two sine two omega T minus V two sine two omega T equal to zero हो गया है ना। तो निगेटिव अगर आप, आप अगर आप देखेंगे दोनों को माइनस करेंगे ना आप, तो ये जो होगा, जो आउटपुट पे जो वोल्टेज आएगा सेकंड हार्मोनिक्स का, वो जीरो ही रहेगा। क्लियर है ये चीज। तो एक नॉर्थ पोल से साउथ पोल 180 डिग्री का गैप होता है और ये सब चीज बाकी आप मशीन में पढ़िएगा, अदरवाइज आप ये समझ जाइए कि सेकंड हार्मोनिक्स नहीं होता जनरेट, है ना। और जब मशीन पर आएँगे अलग से तो समझ में आएगा आपको, है ना। तो अब देखो आप इसको हम मिटा रहे हैं, ठीक है। तो आपको ए फेज बी फेज का तो वोल्टेज आ गया समझ में, ठीक है। सिमिलरली सी फेज का वोल्टेज हम डायरेक्ट ही लिख दे रहे हैं, डायरेक्ट ही सी फेज का वोल्टेज हम लिख दे रहे हैं। तो वीसी अगर आप देखेंगे यहाँ से, तो वीसी अगर आप देखिएगा, वीसी अगर आप देखेंगे यहाँ से, तो V one sine omega T plus one twenty degree, आपको पता है ना बैलेंस सिस्टम के केस में, है ना। जैसे देखो ये ए फेज वी ए, ये वी बी और ये V C, this is positive sequence, आपको पता है, और ये बैलेंस्ड होता है, ये पॉजिटिव सीक्वेंस है और ये बैलेंस होता है, ये आपको पता है ये चीज, है ना। हम मान के चलते हैं कि इतना आप जानते हैं। अब देखो V one sine omega T plus one twenty degree हुआ, तो देखो वी बी क्लॉकवाइज है तो minus one twenty, one, one twenty degree, V C anti clockwise है तो प्लस वन ट्वेंटी डिग्री, ठीक है, इसलिए प्लस वन ट्वेंटी डिग्री लिखे हम लोग। Similarly V three sine three omega T plus one twenty degree आना चाहिए, तो ये तो फिर V three sine three omega T ही आ जाएगा। तो हम थोड़ा सा डायरेक्ट ही लिख रहे हैं अब, ठीक है, ये तो डायरेक्ट ही लिखना पड़ेगा अब हम लोगों को। तो V three sine three omega T आ गया, प्लस ये क्या रहेगा V five sine five omega T plus two forty degree, ठीक है, plus V seven sine seven omega T minus two forty degree. अगर आपका मन करे तो आप लोग खुद से भी कॉपी पे करिएगा इसको कि इन सबको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, है ना। इतनी बात आई होप समझ में आ गया। तो आपको देख दिख रहा है कि फेज में तो चलो भाई थर्ड हार्मोनिक्स है, अब लाइन में देखेंगे कि थर्ड हार्मोनिक्स है या नहीं है, या फिर ट्रिपल हार्मोनिक्स है या नहीं है star connected सिस्टम में। अगर लाइन में अगर हम लोग देखें star connected system में अगर, चलो खैर इसको रहने दो, star connected सिस्टम में अगर लाइन में देखें हम लोग तो star connected सिस्टम में अगर लाइन में देखें तो वी ए बी देखो, V A B line to line voltage है ना, A V A V B V C phase voltage है, और वी ए बी देखेंगे तो लाइन टू लाइन वोल्टेज या फिर इसको लाइन वोल्टेज भी हम लोग बोलते हैं ना। तो V A minus V B होना चाहिए, V A minus V B होना चाहिए। तो वी ए क्या है, तो V one sine omega T, और वी बी क्या है, V one sine omega T minus one twenty degree, minus one twenty degree, ठीक है। तो ये हो गया, तो ये तो नॉन जीरो है ना, ये तो जीरो हो ही नहीं सकता ना, ये तो जीरो हो ही नहीं सकता है ना। V one sine omega T देखेंगे तो इस डायरेक्शन में V one sine omega T और, अ, V one sine omega T minus one twenty degree, तो V one sine omega T minus one twenty degree इधर है, क्लॉकवाइज माइनस करना है तो माइनस इधर, अ, करना हो जाए, मैग्नीट्यूड इतना है सिक्सटी, तो रूट ये जो रहेगा रूट थ्री वी वन रहेगा इसका मैग्नीट्यूड है ना। तो इसका जो मैग्नीट्यूड आप निकालेंगे रूट थ्री वी वन है। हम ऐसा कैसे कर लिए, ये वेक्टर एडिशन है बेसिकली, ये वेक्टर एडिशन है, आप बाद में पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, है ना। तो ये तो नॉन जीरो है भाई। सिमिलरली अगर थर्ड हार्मोनिक्स की बात करें अगर हम लोग, तो थर्ड हार्मोनिक्स में देखेंगे तो वी ए बी, अ, करना मतलब V A minus V B, तो थर्ड हार्मोनिक्स में देखेगा तो वी ए भी है V three sine three omega T और वी थ्री भी है V three sine three omega T, है ना। बी फेज में भी, ए फेज में भी जो थर्ड हार्मोनिक्स है V three sine three omega T है, बी फेज में भी जो थर्ड हार्मोनिक्स है V three sine three omega T है ना। तो ये तो जीरो हो जाएगा ना, V three sine three omega T minus V three sine three omega T, है ना। ये अगर आप इन दोनों को करेंगे तो ये तो जीरो आ जाएगा। सिमिलरली वी ए सी देखेंगे तो जो सी में भी जो थर्ड हार्मोनिक्स आप देखेंगे तो V three sine three omega T है, तो वी ए सी भी या वी सी ए भी जीरो ही आ जाएगा, है ना। तो मतलब हम ये बोल सकते हैं कि थर्ड हार्मोनिक्स का कोई कंपोनेंट वोल्टेज का, वोल्टेज अभी हम लोग देख रहे हैं ना, तो थर्ड हार्मोनिक्स का कोई कंपोनेंट इस लाइन वोल्टेज पे रहेगा ही नहीं, है ना। थर्ड हार्मोनिक्स का कोई कंपोनेंट इस लाइन वोल्टेज पे रहेगा नहीं। तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है कि जो थर्ड हार्मोनिक्स वोल्टेज कंपोनेंट होता है वो एब्सेंट होता है लाइन से in star connected system. Correct है ये चीज, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, होना चाहिए आप लोगों को। अब इसमें एक एडिशनल चीज भी हम आपको बता दे रहे हैं, ये तो अभी हम बता चुके हैं, इस चीज को आप लोग लिख लीजिएगा, नोट कर लेना, और जो भी हो डाउट हो या फिर कुछ अगर आपको वीडियो भी चाहिए तो वो सब आप लिखना, है ना, कमेंट सेक्शन में पूछना मेरे से, तो हम आपको वीडियो कुछ बना के बता देंगे, जो भी जिस चीज में जिस टॉपिक में आपको डाउट हो, है ना। तो इतनी बात समझ गया है ना कि थर्ड हार्मोनिक्स एब्सेंट होता है लाइन टू लाइन वोल्टेज से। अब एक चीज आप देखो, है ना, एक चीज आप देखो, वी ए फाइव देखो, मतलब ए फेज का फिफ्थ हार्मोनिक्स है ना, वो कितना है V five sine five omega T, ठीक है। बी फेज का फिफ्थ हार्मोनिक्स आप देखिए, ठीक है, बी फेज का फिफ्थ हार्मोनिक्स आप देखेंगे तो कितना रहेगा, V five sine five omega t minus two forty degree, V five sine five omega t minus two forty degree. C phase का देखेंगे वी सी फाइव, तो V C five sine five omega t plus two forty degree, है कि नहीं? आप समझ रहे हैं मेरी बात? अगर आप इसको वेक्टोरियली रिप्रेजेंट करना चाहें, है ना, अगर आप इसको वेक्टोरियली रिप्रेजेंट करना चाहें, समझ रहे हैं मेरी बात, तो वी ए फाइव इस डायरेक्शन में, सपोज करो वी ए फाइव इस डायरेक्शन में, रेफरेंस हम लोग इसको लेते हैं, साइन ओमेगा टी को आप रेफरेंस ले लीजिए, तो इस डायरेक्शन में वी ए फाइव, तो वी बी फाइव जो है माइनस टू फोर्टी डिग्री पे, अ, लैग हो रहा है, है ना, माइनस टू फोर्टी डिग्री मतलब माइनस मतलब क्लॉकवाइज, है ना, तो क्लॉकवाइज टू फोर्टी डिग्री, तो ये इधर आ जाएगा टू फोर्टी डिग्री, तो वी बी फाइव और वी सी फाइव देखेंगे तो, अ, V C five sine five omega t plus two forty degree, तो anti clockwise two forty degree, है ना, तो ये आ जाएगा वी सी फाइव, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो ये अगर मान लो A B C, A B C अगर आप देखेंगे तो ए के बाद बी के बाद सी, है ना, तो अगर इसको हम लोग पॉजिटिव सीक्वेंस बोल रहे हैं तो A five C five B five, ये उल्टा हो गया ना, ये वो, वो ए बी सी है, ये ए सी बी है ना, तो इसको हम लोग नेगेटिव सीक्वेंस बोलते हैं, ठीक है, इसको हम लोग नेगेटिव सीक्वेंस बोलते हैं ना। तो जो फिफ्थ हार्मोनिक्स है ये नेगेटिव सीक्वेंस होगा, ठीक है, फिफ्थ हार्मोनिक्स जो होगा ये नेगेटिव सीक्वेंस होगा। अगर आप नहीं पढ़े हैं तो कोई बात नहीं, आप इस चीज को ध्यान में रखना कि इनफैक्ट सिक्स के, सिक्स के माइनस वन हार्मोनिक्स जो होगा ये होगा नेगेटिव सीक्वेंस, ठीक है, ये नेगेटिव सीक्वेंस, ठीक है। जो हमारा मेन है पॉजिटिव सीक्वेंस, जैसे इसका, जैसे ए है, बी है और ये सी, ये पॉजिटिव सीक्वेंस है, तो इसका जो उल्टा है वो ए सी बी है। तो अगर ये पॉजिटिव सीक्वेंस है तो इसका उल्टा ए सी बी वो नेगेटिव सीक्वेंस हो जाएगा। तो इसलिए fifth harmonics is negative sequence harmonics, है ना। तो इसके वजह से जो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड सब होगा ना वो, अ, एंटी क्लॉकवाइज में रोटेट करेगा। तो ये सब चीज आप मशीन में पढ़ेंगे, जस्ट हम आपको ये कुछ एडिशनल चीज बता दे रहे हैं। सिमिलरली अगर आप सेवेंथ हार्मोनिक्स देखेंगे, सिमिलरली आप सेवेंथ हार्मोनिक्स देखेंगे तो वी सी सेवन मतलब सॉरी वी ए सेवन देखें हम लोग तो V one sine seven omega t, है ना। वी बी सेवन अगर हम लोग देखेंगे तो, अ, सॉरी, अ, वी वन नहीं, अ, वी सेवन ले लेते हैं हम लोग, वी सेवन। अब V seven sine seven omega t और ये प्लस टू फोर्टी डिग्री था, प्लस टू फोर्टी डिग्री था, करेक्ट है ये चीज, प्लस टू फोर्टी डिग्री था। और फिर वी, अ, सी सेवन अगर आप देखेंगे तो वी सी सेवन देखेंगे तो V seven sine seven omega t minus two forty degree ये था। अब इसमें देखेंगे तो वी ए सेवन अगर इस डायरेक्शन में है तो वी बी सेवन किधर होगा, प्लस टू फोर्टी डिग्री, तो एंटी क्लॉकवाइज टू फोर्टी डिग्री, तो वी बी सेवन इधर और वी सी सेवन इधर, है ना। तो ये हो जाएगा पॉजिटिव सीक्वेंस। आप समझ रहे हैं मेरी बात, ए के बाद बी के बाद सी क्लॉकवाइज में, है ना, तो ये हो गया पॉजिटिव सीक्वेंस, है ना। तो जो सिक्स के माइनस वन है वो नेगेटिव सीक्वेंस रहेगा और सिक्स के प्लस वन हार्मोनिक्स जो रहेगा ये जो रहेगा ये रहेगा पॉजिटिव सीक्वेंस, है ना। इस चीज को ध्यान में रखिएगा आप लोग, है ना।
तो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट ये देखिए आप कि लाइन से जो थर्ड हार्मोनिक्स है ये एब्सेंट होता है इन वोल्टेज का थर्ड हार्मोनिक्स है ना, करंट के बारे में भी अभी हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। तो वोल्टेज से थर्ड हार्मोनिक्स लाइन से एब्सेंट होता है। और दूसरा कि जो सिक्स के माइनस वन है वो नेगेटिव सीक्वेंस है, सिक्स के प्लस वन हार्मोनिक्स जो है ये पॉजिटिव सीक्वेंस है, ठीक है। ये I hope आपको समझ में आ गया है ना। अब करंट के बारे में देखिए, अब करंट के बारे में देखिए, ठीक है। अब आप करंट के बारे में देखिए, हार्मोनिक्स करंट है ना, star connected सिस्टम में ही लाइन है, ये मान लो ए फेज है, ये मान लो बी फेज है, ये मान लो सी फेज है, ठीक है। अब इसमें मान लो आई ए, इसमें मान लो आई बी और इसमें मान लो आप आई सी, ठीक है। तो आई ए को आप मान लीजिए, आप आई ए को मान लीजिए ये I one sine omega t plus I three sine three omega t plus I five sine five omega t, बस इतना रखते हैं हम लोग यहाँ पे, है ना, इतना रखते हैं हम लोग। सिमिलरली आई बी अगर हम लोग देखेंगे तो I one आपको पता है कि 120 डिग्री का गैप होना चाहिए और मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए, पीक मैग्नीट्यूड या फिर R M S magnitude, plus I three sine three omega t minus one twenty degree plus I five sine five omega t plus one twenty degree, ऐसे होना चाहिए, बस इतना हम लिख रहे हैं, ठीक है। तो अब अगर आप देखेंगे तो सिमिलरली चलो इसको हम थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं पहले। तो आई बी अगर आप देखेंगे तो ये I one sine omega t minus one twenty degree plus ये I three sine three omega t ही रहेगा, है ना। Sine three omega t minus three sixty करेंगे तो साइन थ्री ओमेगा टी तो रहेगा ना, plus I five sine five omega t और प्लस टू फोर्टी डिग्री होना चाहिए, है ना, इतना हो गया, है कि नहीं। सिमिलरली अगर आई सी देखेंगे तो आई सी आप लोग निकाल सकते हैं direct, I one sine omega t plus one twenty degree plus I three sine three omega t, इसमें प्लस वन ट्वेंटी हो जाएगा तो थ्री सिक्सटी डिग्री तो आ जाता ना अल्टीमेटली, ठीक है। और प्लस यहाँ पे देखेंगे तो I five sine five omega t minus two forty degree, ऐसा हो गया ये, है ना। अब अगर आप देखेंगे, अगर मान लो देखो सपोज करिए हम यहाँ पे न्यूट्रल कनेक्टेड न्यूट्रल ग्राउंड करते हैं, सपोज करो हम यहाँ पे रिएक्टेंस ग्राउंड करते हैं या रेसिस्टेंस ग्राउंडिंग करते हैं, कुछ भी, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो करंट होना चाहिए I N, यहाँ पे अकॉर्डिंग टू केसीएल देखेंगे तो summation of total incoming current should be equal to total outgoing current. आप जानते हैं ये summation of total incoming current should be equal to outgoing current, है ना। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो summation of total incoming current अगर आप देखो I N देखो, मतलब इस न्यूट्रल के थ्रू करंट कितना फ्लो हो रहा है, तो अगर आप ये देखेंगे I one मतलब I A plus I B plus I C इसके थ्रू फ्लो होगा, है ना, इसके I A plus I B plus I C current flow होगा अकॉर्डिंग टू केसीएल, है ना।
अब अगर आप देखेंगे I A plus I B plus I C तो आपको पता है ये कितना आ जाएगा, ये simply three I three sine three omega T ही आएगा, इसके अलावा कुछ नहीं आएगा, है ना। क्यों, कैसे हम आपको बता रहे हैं कि दे, देखो पहले ये प्लस ये प्लस ये आना चाहिए, है ना, उसके बाद I three sine three omega T, I three sine three omega T plus I three sine three omega T, है ना, और ऐसे आई फाइव में आ जाएगा ना। तो अगर आप देखो इसको I one sine omega T plus I one sine omega T minus one twenty degree plus I one sine omega T plus one twenty degree, है ना। तो I one sine omega T, omega T को चलो रेफरेंस ले लो, तो आई वन इधर, तो I one sine omega T minus one twenty degree, तो ये भी आई वन, ये भी आई वन और ये भी आई वन, इन तीनों का अगर समेशन देखेंगे तो ये जीरो ही आएगा, है ना। समझ रहे हैं मेरी बात? अगर तीन सेम मैग्नीट्यूड का वेक्टर है और तीनों एक दूसरे से 120 120 के गैप पे है तो उसका वेक्टोरियल एडिशन डायरेक्ट जीरो आ जाएगा, करेक्ट है ये चीज। तो ये इन तीनों का समेशन जीरो आ जाएगा। सिमिलरली अगर आप फिफ्थ हार्मोनिक्स भी देखेंगे तो ये भी बैलेंस्ड होगा, इसका भी मैग्नीट्यूड जैसे I five, I five, I five और साइन जैसे यहाँ पे देखो प्लस टू फोर्टी डिग्री है तो इसको आप माइनस वन ट्वेंटी भी लिख सकते हैं, यहाँ पे माइनस टू फोर्टी डिग्री है तो इसको प्लस वन ट्वेंटी भी लिख सकते हैं। तो ये फिफ्थ हार्मोनिक्स भी एक दूसरे से वन ट्वेंटी के गैप पे ही है और मैग्नीट्यूड तो सेम है, तो इनका भी टोटल समेशन जीरो हो जाएगा। अल्टीमेटली यहाँ पे क्या रहेगा, ये वाला टर्म खाली थर्ड हार्मोनिक्स रहेगा यहाँ पे, है ना, यहाँ पे जो रहेगा बस थर्ड हार्मोनिक्स रहेगा, है ना। तो अल्टीमेटली ऐसा है कि अगर न्यूट्रल ग्राउंडिंग प्रेजेंट है, इसको हम लोग न्यूट्रल बोलते हैं और ये ग्राउंड है, तो अगर न्यूट्रल ग्राउंड प्रेजेंट है तो फिर लाइन में हमारे पास थर्ड हार्मोनिक्स करंट रहेगा, लाइन में हमारे पास थर्ड हार्मोनिक्स करंट रहेगा। लेकिन अगर न्यूट्रल नहीं है प्रेजेंट, अगर मान लो न्यूट्रल नहीं है प्रेजेंट, ये मान लो ओपन सर्किटेड है, तो I N is equal to zero रहेगा, तो मतलब three I three sine three omega T is equal to zero रहेगा, तो मतलब लाइन में जीरो सीक्वेंस करंट रहेगा ही नहीं, है ना। तो इस चीज को लिख लेना आप लोग अगर हो सके तो, कि for the flow of third harmonics current in line in star connected system neutral must be grounded. जैसा जीरो सीक्वेंस में होता था ना, अगर आप फॉल्ट एनालिसिस पढ़े होंगे तो जैसा जीरो सीक्वेंस में होता था वैसा ही इसमें भी होगा। आप समझ रहे हैं मेरी बात? जैसा जीरो सीक्वेंस में होता था वैसा ही इसमें भी होगा। तो I hope आपको ये क्लियर हो चुका है star connected सिस्टम। अगर आपको डेल्टा कनेक्टेड सिस्टम भी पढ़ना है, ठीक है, तो आप कमेंट सेक्शन में लिखना कि सर डेल्टा कनेक्टेड सिस्टम के बारे में एक चीज आप हमको बता दीजिएगा, मतलब बता दीजिएगा हार्मोनिक्स के बारे में, है ना। अदरवाइज हम आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं, इस क्वेश्चन का आप आंसर इसी में लिखना, आप कमेंट सेक्शन में ही लिखना। मेरा क्वेश्चन ये है कि डेल्टा कनेक्शन में आपको पता है कि phase voltage is equal to line voltage है ना, तो लाइन वोल्टेज में थर्ड हार्मोनिक्स रहता है या नहीं रहता है, और अगर नहीं रहता है तो क्यों, है ना। तो ये चीज आप हमको बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अदरवाइज हम आपको वो डिपेंड करेगा आपके कमेंट पे, अगर आपको डाउट होगा, अगर आपको पूछना होगा तो आप पूछना, हम नेक्स्ट वीडियो उस पर बना देंगे, है ना। ठीक है, थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।